नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक दृष्टी पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें घड़ी को भूल कर भी इस दिशामेना लगाएं इस से फैलती है घर में नकारात मकता इसी के साथ हम जानेंगे दोस्तों की आपको कैलेंडर कहां पर नहीं लगाना है क्या गलती आपको नहीं करनी है और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके घर में वास्तुदोश है तो कैसे आप जान सकते हैं और क्या उपाय कर सकत जिससे की वास्तु दोश दूर हो और आपके जीवन से परेशानिया। समय चक्र का चलना कायम ही रहता है। की ही तरह से आप बड़ी ही आसानी से इसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों वास्तु शास्त्र के अनुसार किसी भी घर में वास्तु दोश होने से सुख, शांती और पारिवारिक उन्नती में बाधा पैदा होती है के कारण पनपने वाली नेगेटिव उर्जा से व्यक्ती के भाग्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। साथ ही घर के लोगों को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार अगर हम ये छोटे मोटे उपाय कर लें, तो अपने घर में नेगेटिव एनरजी से छुटकारा पा सकते हैं, तो आये जानते हैं। लेकिन उससे पहले द जरूर प्रेस कर लें दोस्तों नंबर एक जीवन में तरक्की पाने के लिए रोज पहली रोटी गाय को दें, पीपल को जल चड़ाएं और चीन्टियों को शकर मिला आटा दें, तामबे के लोटे में जल व लाल चंदन मिला कर रात को अपने सर के पास रख कर सो जाएं, उसके सामने शीशा लगा दें, तो इससे धन में बरकत होती है, व्यापारी लोग अपने कैश बॉक्स के सामने शीशा लगाएं, इससे आपके ग्राहक बढ़ेंगे, दोस्तों नंबर तीन जाडू पोछा कभी भी खुले में नहीं रखना चाहिए, इन्हें सदैव छुप खुला रहता है, तो नेगेटिव उर्जा आपके घर में प्रवेश करती है, नंबर पांच घर में सुक शांती के लिए कपूर को घी में डूबा कर सुबह शाम जलाना, चाहिए इससे घर में वास्तु दोश भी कम होता है, और रह रहे सदस्यों के जीवन की परिशानिया दूर होती है, दोस्तों नंबर 6 दुरघटना से बचने के लिए शाम को हनुमान 40 के बाद कपूर जरूर जलाना चाहिए, नंबर घर में जिस जगह वास्तु दोश हो वहां कपूर की दो टिकिया रखें खत्म हो जाने के बाद वहां दोबारा इसे रखें, नंबर 8 सूर्य अस्त के बाद कभी भी किसी को दूर, दही या प्याज नहीं देना चाहिए, ये भाग्य में बाधक भी बन सकता है, नंबर 9 घर के मुख्य द्वार पर कूरा दान कभी भी ना रखे, नंबर 10 घर में तूटा हुआ शीशा कभी भी नहीं होना, चाहिए नंबर 11 अच्छे भ के चांदी की कटोरी में कपूर और लॉंग जलाए, यह प्रकिया रोज की जाए, तो घर में बरकत बनी रहती है, और मा लक्षमी जल्द ही ऐसे घर से आकरशित होती है, ऐसे घरों से नकारात मुक्ता सदैव दूर रहती है, दोस्तों नंबर 13 घर के सोने, वाले कमरे में प प्योग कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ज्यादा फलदाई होता है, आपको शुब फल जल्द ही प्राप्त होंगे, दोस्तों घरी की सही दिशा आपके जीवन को भी सही रास्ता दिखाने में मदद कर सकती है, इसके अलावा कैलेंडर को किस जगह लगाना चाहिए और किस दोस्तों घरी का आकार यानि घरी की शेप दोस्तों बास्तु शास्त्र के अनुसार गोलाकार की घरीया, अंडाकार घरी सबसे उत्तम मानी जाती है, पर आजकल देखा जा, रहा है कि बाजार में कई प्रकार की घरीया मौझूद है, जिसमें घर के सदस्य या भगवान की प्रभाव देखने को मिल सकता है और भगवान की तस्वीर घड़ी में बिल्कुल भी नहीं लगानी चाहिए क्योंकि भगवान की तस्वीर को रोज धुप, दीप, अगर्बत्ती और पूजन की आवश्चक्ता होती है और घड़ी तो कई महीनों तक धूल में पड़ी रहती ह इससे भगवान का अपमान होता है और ये शुग नहीं माना जाता, वो सके तो घड़ी का आकार, गोल और अंडाकार ही पसंद करें घड़ी का या अंडाकार होना हमारी प्रिथवी के आकार को दर्शाता है, जो को और घड़ी में नुकीले कोने होते हैं और वास्तु के अनुसार नुकीली चीजें नेगेटिव उर्जा का संचार करती है दोस्तों अगली बार जिसका आपको ख्यार रखना है, वो ये है कि घड़ी को स्वच रखें, साफ स्फाई का ध्यान रखें, धूल ना जमा होने दें और कहीं से भी घड़ी टूटी-फूटी नहीं होनी चाहिए दोस्तों जैसा कि हम सभी चाहते हैं कि हमारे जीवन में सब अच्छा और बहतर होता रहे तो उसके लिए हम खुद को संबारे रखते हैं, नए कपड़े और आभूशन पहनते हैं, उसी प्रकार अपने घड़ी को स्वच और नए जैसा ही रखना चाहिए, यानि कहीं से भी तूटी फूटी नहीं होनी चाहिए, समय समय पर घड़ी पर चड़ी धूल और जालों को साफ करते रहें, जिससे आपका भाग्य भी धुंधला नहीं पड़ेगा, दोस्तों कई घरों में आदत होती हैं कि पुरानी गाड़ी को बनवा कर ही चलाते रहते हैं, एक जगह का वास होने लगता है, बंद पड़ी घड़ी को घर में रखने से, यक्ती के जीवन में नए अवसर नहीं आते, और वह अपने कार्य में काम्याबी प्राप्त नहीं कर पाता अधी बात जिसका आपको ध्यान रखना है, वह है घड़ी की सही दिशा, घड़ी को कभी भी दक शिन यमलोक की दिशा मानी जाती है, काल का अंतिन चक्र यहीं से शुरू होता है, इसलिए वास्तु शास्त्र में इस दिशा को घड़ी के लिए अशुभ माना गया है, घर में घड़ी को उत्तर दिशा पूर्व दिशा या पश्चिन दिशा में आप लगा सकते हैं, लेकि समय आपके आने जाने की गती और दिंचर्या पर पढ़ सकता है, दोस्तों घड़ी के साथ कैलेंडर का भी ध्यान रखें, जहां घड़ी समय का प्रतीक है, तो वहीं कैलेंडर उससे जुरी तारीखों का लेखा जोखा बताता है, कैलेंडर को पूर्वी और उत्तरी दिशा की दिवार पर कभी भी नहीं लगाना चाहिए, ये इससे वास्तु दोश उत्पन होता है, और कृप्या करके अपने घरों में, नए कैलेंडर के साथ पुराना कैलेंडर कभी भी ना लगाएं, दोस्तों और कैलेंडर दोनों ही आने वाले समय के सूचक है, जो हमें आगे ब पीछे रखते हैं, तो ये गलती आप ना करें, समय सदैव सही रखें, इससे आपको कभी भी समय का कालचक्र और दुष्ट परिणाम प्राप्त नहीं होता, ये छोटा सा आप जरूर करके देखिए दोस्तों छोटी-छोटी बाते हैं, जिनका आपको ध्यान रखना है, दो प्रेंडर को कभी भी अपने सोने के कमरे में ना लगाएं, ना ही इसे कभी मुख्य द्वार पर टांगे, ये शुब नहीं माना जाता, पुरानी घड़ी किसी दान में देना शुब माना जाता है, इससे आपके जीवन से बुरा समय निकल जाता है, इसलिए अगर आपके घ दर में कोई पुरानी घड़ी है, जो टूटी-फूटी ना हो और खराब ना हो तो वो आप किसी जरूरक मंद को दान में जरूर दें। आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें, धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने, रहने के लिए, तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात अज़ा एपिसोर में अब तक के लिए नमस्कार